जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Gyanalay में। साथियों, आज का हम लोगों का जो टॉपिक है वो टॉपिक है ssc CGL 2023 Tier 2। और इस पार्ट में हम लोग रीजनिंग का जो अभी हाल ही में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था, जो कि आज हम लोग सोल्यूशन देख रहे हैं, ये एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था थर्ड मार्च 2023 को। हाल ही में अभी इसका कमीशन द्वारा आंसर की जारी कर दिया गया है। साथ ही साथ हम लोगों का, हम लोगों के पास इसका प्रश्न पत्र भी आ गया है, यानी कि अब हम लोगों के पास में इसका प्रश्न आ गया है। अब हम लोग ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था थर्ड मार्च 2023 को, इसका आज हम लोग देखेंगे सॉल्यूशन कि किस तरह से हम लोग जो अभी रीजनिंग में 30 प्रश्न पूछे गए थे मेंस के रूप में, इसी वर्ष से अभी ये लागू हुआ, आप सभी को पता ही होगा। तो इसमें हम किस तरह से प्रश्नों को तेज़ी से सॉल्व कर सकते थे या जो प्रश्न कुछ वहाँ पर नहीं भी आ रहे थे उनको कैसे हमें उसको ऑप्शन के माध्यम से या और जो भी हम वहाँ पर टेक्निक अप्लाई कर सकते थे उन सब चीज़ों के माध्यम से इस पार्ट में उन सब चीज़ों को देखेंगे और उन सबको सॉल्व करते हुए वन बाय वन के माध्यम से आगे बढ़ेंगे। तो आइए साथियों, अब हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं इन्हीं चंद लाइनों के साथ में। ये लाइनें क्या आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कि साथियों, हमारी ज़िंदगी भी एक साइकिल चलाने जैसी ही है, बैलेंस बनाए रखने के लिए हमें चलते रहना पड़ता है। ठीक, ये लाइन साथियों हम लोगों पर एकदम एग्जैक्ट फॉलो होता है, या कह ले कह सकते हैं कि ये जो लाइन है ये हम लोगों पर एकदम सटीक बैठती है। तो चलिए हम लोग अब अपने क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन के माध्यम से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला ही क्वेश्चन आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है साथियों, ये एम्बेडेड फिगर का यानी कि अंतर्निहित वाले क्वेश्चन है, यानी कि इसमें आपको कोई एक शेप दिया जाता है और बताना होता है, चार ऑप्शन दिए जाते हैं, इन चारों ऑप्शन में आपको बताना होता है कि ये जो फिगर है ये किस फिगर या किस ऑप्शंस में एकदम सटीक बैठता है। तो साथियों यहाँ पर आपको एक एरो दिख रहा है, यानी कि तीर दिख रहा है, यहाँ पर एक ट्रायंगल है, ठीक है। साथ ही साथ ये आपको एक शेप ध्यान रखना है, अगर ये शेप जिसमें सटीक बैठ रहा है वही हम लोगों का करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर अगर कुछ बहुत ज़्यादा इसमें हम लोगों को लॉजिक नहीं अप्लाई करना था, कोई बहुत ज़्यादा किसी भी स्टूडेंट को इसमें प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। ये साफ ही साफ दिख रहा है कि केवल व केवल एक ऐसा ही एक ऑप्शन है जो केवल ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है जिसमें ये फिगर एग्जैक्ट सेटिस्फाई होगा। बाकी ये तो हो ही नहीं सकता था, ये भी नहीं हो सकता था और ये भी नहीं हो सकता था। तो ये रहा साथियों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन क्या है, सी है साथियों, या इसे हम लोग तीन के रूप में भी जानते हैं, ठीक है, सी कह लीजिए या थ्री कह लीजिए, सेम बात है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो के पास। क्वेश्चन नंबर दो है साथियों, ये आप सभी को जो दिखाई दे रहा है क्वेश्चन, ये है सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन। इसमें हम लोगों को बताना है, ये थोड़ा सा अच्छा लेवल है इनके पूछने का तरीका जो है। सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन पहले डायरेक्ट पूछे जाते थे, अब यहाँ आपको एक स्टेटमेंट के रूप में बताया जा रहा है। तो इसमें हमको बताना है इस स्टेटमेंट की सहायता से। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। यहाँ पर बताना है साथियों कि छह व्यक्ति हैं A B C D E F, एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर अभिमुख होकर बैठे हुए हैं। तो यहाँ से जो प्रश्न पूछा गया है तो हमको बताना है कि डी के ठीक बाएं कौन बैठा है, यही हम लोगों को बताना है। अच्छा, एक चीज़ इसमें ध्यान रखना है साथियों, सीटिंग अरेंजमेंट में अगर कोई कंडीशन ना हो तो, तो इसमें क्या होता है, जो हम लोगों का लेफ्ट हैंड साइड होता है वही इसका भी लेफ्ट हैंड साइड होता है, और जो हम लोगों का राइट हैंड साइड होता है वही इसका भी राइट हैंड साइड होता है। तो देखिए अब यहाँ पर हमको बताना है कि डी के ठीक बाएं, अब मान लो ये डी है, डी का ठीक बायां ये होगा, ठीक है, यही बताना है कि यहाँ पर कौन बैठा है। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को पूरा पढ़ते हैं और इसका आंसर पता करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए छः व्यक्ति हैं, ए से लेकर के एफ तक हैं, सभी कहाँ पर बैठे हैं, उत्तर की तरफ मुँह करके हुए बैठे हैं। ये तो हो गया इन्फॉर्मेशन, और क्वेश्चन भी ये बताना है कि डी के ठीक बाएं कौन बैठा है। तो अब यहाँ पर स्टेटमेंट फर्स्ट है कि ए पंक्ति के किसी एक छोर से दूसरे स्थान पर बैठा है, ए और बी के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, ई के ई जो है, ठीक है, ई सी के ठीक दाएं बैठा है, ये स्टेटमेंट फर्स्ट है। अच्छा, अब यहाँ पर जो स्टेटमेंट बताया जा रहा है कि एक छोर पर किसी स्थान पर, ठीक है, दूसरे स्थान पर बैठा है, मतलब यहाँ पर ये नहीं कंफर्म बताया गया है कि एक किस छोर से दूसरे स्थान पर है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर हम लोगों को दो डायग्राम बनाना पड़ेगा। ओके, क्योंकि यहाँ पर छः लोग हैं तो हम लोग यहाँ पर छः लोगों को बना लेते हैं। इसी तरह से इसमें भी हम लोगों ने छः लोगों को बना लिया, ठीक है, और इनको यहाँ पर बैठा देते हैं। अब देखो यहाँ पर चूँकि ये किसी भी छोर पर बैठ सकता है तो हम यहाँ पर भी दूसरे स्थान पर बैठा सकते हैं और यहाँ पर भी इसको छोर से, ठीक है, लास्ट छोर से दूसरे स्थान पर इसको हमने बैठा दिया। अब ये भी बताया जा रहा है साथ ही साथ में कि ए और बी के बीच में केवल दो ही व्यक्ति बैठे हैं। अच्छा देखो ए यहाँ है तो बी को यहाँ हम बैठा सकते हैं, तो भी तो यहाँ पर दो लोग हुए। अब ठीक इस फिगर में हम अगर बात करें तो अगर ये यहाँ पर है तो बी यहाँ बैठेगा, तब भी जा कर के ए और बी के बीच में दो लोग बैठ सकते हैं। तो ये तो कंडीशन हो गया इतना। अब यहाँ पर ठीक और एक आपको डाटा बताया जा रहा है कि जो ई है वह सी के ठीक दाएं बैठा है। अच्छा अभी हमने बताया जो हमारा बायां होगा वही इसका ठीक दायां बायां होगा, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि ई सी के ठीक दाएं बैठा है। अच्छा सी यहाँ होगा तभी तो इसका ठीक दायां ये होगा ई, यानी कि सी यहाँ बैठा है और ई यहाँ बैठा है, और ऐसा कोई यहाँ पर स्थान नहीं बच रहा जहाँ हम सी और ई को बैठा सकें। तो इसी तरह से यहाँ भी एक ही स्थान ऐसा है जहाँ हम सी और ई को बैठा सकते हैं। तो हमने सी और ई, ए और बी को एकदम सटीक दोनों फिगर में अभी एकदम ठीक ठाक चल रहा है, इनको बैठा दिया। अब आते हैं हम लोग दूसरे स्टेटमेंट के पास। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर हम लोग देख सकते थे कि यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है, ठीक है, ये तो कट गया, चूँकि यहाँ पर बताया जा रहा है कि कथन एक डेटा अकेले प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त है, चूँकि ये अपर्याप्त है। अभी भी हम यहाँ पर भी डी को बैठा सकते हैं और यहाँ डी को बैठा सकते हैं, इसी तरह से इसमें भी डी को यहाँ और डी को यहाँ हम बैठा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए पहला तो पर्याप्त नहीं है, ये कंफर्म पता चल गया, तो एक गलत हो गया। अब हम देखते हैं दूसरे स्टेटमेंट की सहायता से। अब यहाँ पर जो बताया रहा है सी पंक्ति के बाएं छोर से तीसरे स्थान पर बैठा है, जो सी है वह बायां छोर ये हो गया, यहाँ से तीसरे स्थान पर सही है, यहाँ से तीसरे स्थान पर ये भी, भी एकदम ठीक बैठ रहा स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग। और ऐसे भी सी व एफ के बीच में केवल एक व्यक्ति बैठा है। अब यहाँ पर देखना है कि सी व ई, सी व एफ के बीच में एक व्यक्ति बैठा। अच्छा, सी अगर यहाँ है तो यहाँ हम एफ को बैठा नहीं सकते हैं, तो हमको ऑटोमेटिक इस फिगर में एफ को यहाँ बैठाना पड़ेगा। ठीक इसी कंडीशन में यहाँ पर भी हम एफ को बैठा सकते हैं, एफ को भी हम लोगों ने बैठा दिया। यहाँ बताया जा रहा है कि ई एफ के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है, जो ई है वह एफ के दाईं ओर तीसरे स्थान पर है। ये अगर एफ हो गया तो ई हो गया आपका यहाँ पर तीसरे स्थान पर, यहाँ से भी ई हो गया तीसरे स्थान पर यहाँ पर। यानी कि अभी तक जो स्टेटमेंट जा रहा और जो हम लोग डायग्राम बनाए हुए हैं ये एकदम सही है। तो अब हमको यहाँ पर जो बताना था कि जो डी है, डी के ठीक बाएं कौन बैठा है, तो अब देखो डी ऑटोमेटिक इस फिगर में भी यहाँ बैठेगा और इस फिगर में भी यहाँ बैठेगा। तो यहाँ से जो हमको डायरेक्ट आंसर बताना था कि डी के ठीक बाएं कौन बैठा, ये दोनों फिगर ऑटोमेटेड क्या है, सही है। इस दो स्टेटमेंट की सहायता से ये दोनों ही फिगर क्या है, एकदम सही बैठ रहे हैं। तो चूंकि यहाँ पर देखो डी के ठीक बाएं आ रहा है ए और यहाँ पर डी के ठीक बाएं आ रहा है बी, यानी कि हमसे जो प्रश्न पूछा गया था डी के ठीक बाएं कौन सा होगा, ये दोनों ही स्टेटमेंट की सहायता से इसका हम एग्जैक्ट आंसर नहीं पता कर पा रहे हैं। अतः ये क्या हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा साथियों। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के पास। तो क्वेश्चन नंबर तीन है साथियों, ये मैथमेटिकल क्वेश्चन है। इसमें ऑपरेशन को चेंज करना है। ऑपरेशन यहाँ पर प्लस माइनस और इनटू और डिवीजन का है, यहाँ पर चेंज करना है। चलिए देखते हैं इसमें क्या करना। यहाँ पर बताया जा रहा है प्लस को हम लोगों को लिखना है माइनस। तो देखो प्लस है यहाँ पर, तो प्लस के स्थान पे हम लोगों को लिख देना है माइनस, और माइनस के स्थान पर लिखना है इंटू, यानी कि पाँच के पहले माइनस था तो यहाँ पर हम लोगों को लिख देना है इंटू। और यहाँ बताया जा रहा है इंटू का मतलब है डिवीज़न।
यानी कि जहाँ पर इंटू है वहाँ पर आपको लिख देना है डिवीज़न का सिंबल। और यहाँ पर बताया जा रहा है डिवीज़न का मतलब है प्लस, जहाँ डिवीज़न का सिंबल था वहाँ पर हम लोगों को लिख देना है प्लस का सिंबल। अब इसको सॉल्व कर देना है, तो डायरेक्ट हम लोग डिवीज़न से स्टार्ट करते हैं। नौ पच्चे पैंतालीस होता है, यहाँ पर हम लोगों ने पाँच लिखा, प्लस बारह पच्चे साठ होता है साथियों, तो हम लोगों ने यहाँ पर साठ लिखा और माइनस तीन यहाँ पर हम लोगों ने लिख दिया। अब पाँच माइनस तीन हो गया दो, साठ प्लस दो होता है साथियों आपका बासठ। तो इस तरह से हम लोगों का क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो आंसर हो गया सिक्सटी टू और ऑप्शन नंबर ये सही हो जाता है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के पास। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर साथियों ये सिमिलरिटी का है और ये लेटर सिमिलरिटी का है। तो इसमें हम लोगों को बताना है, यहाँ पर एक इनका प्रश्न पूछने का ये अच्छा कॉन्सेप्ट है, ये नया माध्यम है। तो यहाँ पर बताया गया है कि ये यहाँ पर एक हैज़ है और इस हैज़ का जो रिलेशन इस लेटर के साथ में है, सेम वही लेटर का इसमें परसेंटेज के साथ में होना चाहिए। तो इस तरह से जब भी भी प्रश्न दिखें तो हम लोगों को डायरेक्ट ऑप्शन की सहायता लेना चाहिए और ऑप्शन में बस केवल हम एक लेटर से भी कभी काम चला सकते हैं, हो सकता है एक लेटर ना तो दो लेटर की सहायता से ये प्रश्न आसानी से हल हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं हैज़ पर वह कौन सा वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर सकते हैं जिससे ये रिलेशन बन जाए और सेम वही रिलेशन यहाँ पर भी बनना चाहिए। तो चलिए अब देखते हैं इसमें क्या रूल अप्लाई करना होगा हम लोगों को। तो देखो यहाँ है सी और यहाँ पर अगर हम ऑप्शन ई की बात करते हैं तो अगर यहाँ पर ई रखेंगे पहला लेटर, तो ई से हमको सी पर जाने के लिए क्या करना होगा, माइनस दो करना होगा। तो ठीक यहाँ पर भी एन से यहाँ पर जाने के लिए परसेंटेज वाले सिंबल के स्थान पे जो लेटर आएगा एन से माइनस दो करके प्राप्त होना चाहिए। तो एन से जब दो करेंगे तो एल मिल जाएगा, जो जो कि यहाँ पर दिया गया है क्यू, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता। तो अब हम लोग बढ़ते हैं ऑप्शन नंबर बी के पास में। अगर हम लोग मान लो हैज़ के स्थान पे ए रखते हैं तो ए से सी पर जाने के लिए क्या करना होगा, प्लस टू करना होगा। तो सेम यही पर हमको भी यहाँ पर ऑपरेशन पूरा वही फॉलो करना होगा। तो यहाँ है एन, एन में भी प्लस टू करेंगे तो होना चाहिए यहाँ पर पी, जो कि यहाँ पी नहीं है, क्या है, एम है, ये भी गलत हो गया। अगर हम ऑप्शन सी की बात करें तो ऑप्शन सी में हमको अगर यहाँ पर दिखाई दे रहा है डी, ठीक है, और डी से हम लोगों को जाना है सी पर, तो यानी कि डी माइनस वन कर देंगे, तो यहाँ भी जाना चाहिए एन माइनस वन, यानी कि मिलना चाहिए एम, जो कि यहाँ पर क्या है पी, तो ये भी हो गया गलत। तो ऑटोमेटेड जो है हम लोगों का ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाता है साथियों, और ये सेटिस्फाई भी है। कैसे, अब यहाँ पर चेक करते हैं। जैसे मान लो ए से सी पर जाना है तो प्लस थ्री करना होगा, ठीक, यहाँ से जैसे हम लोगों को ए से जब सी पर जाना है तो यहाँ पर हम लोगों को प्लस टू करना होगा, यानी कि ए प्लस टू क्या हो गया, सी। तो ठीक ऐसे यहाँ से एन से हम लोगों को यहाँ पर जो परसेंटेज के स्थान पे वैल्यू पुट करना होगा, प्लस टू करना होगा। तो चौदह प्लस दो होता है सोलह और सोलह पर होता है पी। ये भी देखो साथियों मैच हो गया। इसी तरह से ये सब क्या है, ऑटोमेटेड, ये सब के सब करेक्ट हैं, ये सब के सब फॉलो हो रहे हैं। ओ से माइनस तीन करेंगे तो बारह मिलेगा, यहाँ से डी से माइनस दो करेंगे, तीन करेंगे तो ए मिलेगा, ठीक है। पंद्रह और दो सत्रह होता है, यहाँ से ग्यारह और दो तेरह होता है। तो इस तरह साथियों हम लोगों को करेक्ट आंसर जो था वो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर डी हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के पास। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, ये नंबर सीरीज का क्वेश्चन है और यहाँ पर बताना है कि इस सिंबल पर, यानी कि यहाँ पर जो प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर कौन सा ऑप्शंस सेटिस्फाई होगा। तो चलिए देखते हैं इसको। तो इसको सॉल्व करने के लिए साथियों हम लोगों को क्या करना है, ऐसे अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें कुछ हम लोगों को पता नहीं चल रहा है। तो इसमें हम क्या करें, इन दोनों का यहाँ पर डिफरेंस निकाल लें, ठीक है। जब भी, भी इस तरह से प्रश्न दिखें, कुछ लॉजिक ना समझ में आए तो हम लोग इसको डिफरेंस माध्यम से सॉल्व करते हैं। अच्छा, डिफरेंस मतलब क्या होता है कि बड़े से छोटे को घटा घटा देना है, ठीक है, उनका अंतर ही निकालना होता है। तो यहाँ से अगर हम लोग डिफरेंस निकालें तो यहाँ से आ जाएगा बारह माइनस नौ हो जाएगा तीन, और यहाँ से हो जाएगा बारह माइनस आठ चार हो गया, और यहाँ से हो गया तीन, तीन सौ तिरालीस। यहाँ से देखो ये बड़ा नंबर है और ये छोटा नंबर है, तो यहाँ से डिफरेंस निकालेंगे तो यहाँ से बारह माइनस छः हो जाएगा छः, और यहाँ से हो जाएगा दो, और दो माइनस एक गया एक, और यहाँ से हो जाएगा चार माइनस सॉरी पाँच माइनस तीन दो हो गया दो सौ सोलह। तो अब देखो यहाँ पर हमको बताना ही था यहाँ पर कौन सा नंबर होगा। तो अभी ये दो स्टेप हमने किया, पहले में क्या किया, इन दोनों को हमने क्या देखा, डिफरेंस देखा। डिफरेंस देखने के बाद में ये जो दोनों नंबर निकल के आ रहे हैं ये साफ साफ दिख रहे हैं, ये क्यूब हैं। क्यूब है, किसका क्यूब है, ये है आपका सेवन का क्यूब, और ये जो आपका दिख रहा है सिक्स का क्यूब है। यानी कि ये जो सीरीज है यहाँ जो डिफरेंस निकल के आ रहा है वो क्यूब का निकल के आ रहा है, और नंबर के घटते हुए आर्डर में अगर ये सेवन का है ये सिक्स का है तो यहाँ पर आएगा फाइव का, और यहाँ जो आएगा आपका फोर का क्यूब आएगा। तो फाइव का क्यूब होता है साथियों वन ट्वेंटी फाइव, और ये जो फोर का क्यूब होता है सिक्सटी फोर होता है। अच्छा, अब ये इसमें सेटिस्फाई भी होना चाहिए, और ये कैसा हो रहा है देखो, एक बार वन एट्टी नाइन में हम प्लस थ्री फोर थ्री ऐड करते हैं तो ये वैल्यू हमें प्राप्त हो जाता है। अगर यहाँ पर हम क्या कर दें फिर माइनस का, ठीक है, अगर five three two minus two one six करते हैं तो वैल्यू ये हमें मिल रहा है, यानी कि इसमें अल्टरनेट चल क्या रहा है, तो साथियों ये अल्टरनेट जो चल रहा है, देखो यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, ठीक है, फिर यहाँ पर होगा प्लस और यहाँ पर होगा आपका माइनस। तो यहाँ पर है सेवन का क्यूब, यहाँ पर है आपका सिक्स का क्यूब, यहाँ पर हो जाएगा आपका फाइव का क्यूब। तो जो फाइव का क्यूब होता है साथियों वो आपका होता है वन ट्वेंटी फाइव, यानी कि एक सौ पच्चीस। तो यहाँ पर जो हो जाएगा आपका प्लस वन ट्वेंटी फाइव। अच्छा, अब यहाँ पर तीन सौ सोलह में जैसे ही वन ट्वेंटी फाइव हम लोग ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा साथियों आपका करेक्ट आंसर छः प्लस पाँच ग्यारह होता है और तीन और दो, सॉरी एक प्लस दो होता है तीन, तीन प्लस एक होता है चार, तीन प्लस एक कितना होता है साथियों चार। तो इस तरह से साथियों हम लोगों का जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। बेसिकली इसमें हमको करना क्या था, सबसे पहले हमने इसमें क्या किया, डिफरेंस निकाला। डिफरेंस निकालने के बाद में एक ही स्टेप में जो नंबर मिल रहे थे उसको हमने देखा तो ये पूर्ण घन बन रहे थे और ये घन ऐसे आर्डर में, डिक्रीजिंग आर्डर में, यानी कि घटते हुए क्रम में बना। पहले सेवन का क्यूब था, फिर सिक्स का क्यूब था, फिर फाइव का क्यूब, यानी कि पहले एक बार प्लस हो रहा है, दूसरी बार माइनस हो रहा है, फिर प्लस और फिर माइनस, ये अल्टरनेट ऐसे चल रहा है। तो यही इसमें साथियों लॉजिक था, डिफरेंस निकालना था, क्यूब था और प्लस और माइनस का इसमें रूल था। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सिक्स के पास। क्वेश्चन नंबर सिक्स है साथियों, ये भी एक सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हम लोगों को बताना है कि उत्तर की ओर अभिमुख लोगों की एक पंक्ति में प्रिंस दाएं छोर से पाँचवें स्थान पर है, यानी कि एक प्रिंस नाम का कोई व्यक्ति है वह दाएं छोर से पाँचवें स्थान पर है। ये हो गया दायां छोर, यहाँ से यहाँ बैठा है पी और ये है पाँचवें स्थान पर, हमने यहाँ पर लिख लिया से। फिर अमित जो है ये दाएं छोर से पंद्रहवें स्थान पर है, यहाँ से दाएं छोर से एक अमित नाम का भी लड़का है, ये अमित नाम का लड़का जो है ये पंद्रहवें स्थान पर है, ठीक। अब और आगे यहाँ पर डाटा जो बताया जा रहा है कि अमित प्रिंस और आदित्य के ठीक बीच में बैठा है, यानी कि यहाँ पर एक व्यक्ति और भी है जिसका नाम आदित्य है, बट ये कन्फर्म यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो अमित है वह प्रिंस और आदित्य के ठीक बीच में बैठा हुआ है। कोई बात नहीं, और इसको हम लोग आगे पढ़ते हैं। आदित्य पंक्ति के बाएं छोर से छठे स्थान पर है। जो यहाँ पर आदित्य बैठा है ना, वो बाएं छोर से छठे स्थान पर है। कौन है यहाँ पर? यहाँ पर आदित्य है। अच्छा, यहाँ पर ये लाइन अभी जो बताया गया था कि अमित जो था प्रिंस और आदित्य के ठीक बीच में बैठा था, यानी कि प्रिंस और अमित के बीच में जो गैप है दस का गैप है, तो सेम यही गैप होना चाहिए अमित और आदित्य के बीच में, यहाँ पर भी दस का गैप होना चाहिए। तो अब हम लोगों को इसमें बताना है टोटल इस पंक्ति में कितने व्यक्ति थे। तो देखो जो गैप था दस दस का, पहले यही लिख लो, दस प्लस दस का गैप हो गया, प्लस ये प्रिंस जो था बाएं ओर से पाँचवें स्थान पर, इसको भी लिख लो।
और यहाँ पर जो आदित्य था बाएं छोर से छठे नंबर पर था, तो इसको भी लिख लो। चूँकि ये जो अमित है ना, ये दो बार काउंट हो गया, इसलिए यहाँ पर हम लोग माइनस वन कर देंगे। तो दस प्लस दस हो गया बीस, बीस और प्लस ग्यारह हो गया इकतीस, इकतीस माइनस वन हो गया साथियों हम लोगों का तीस। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन हो जाएगा सी और इसका करेक्ट आंसर हो गया तीस। ठीक, तो अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के पास। क्वेश्चन नंबर सेवन कुछ इस तरह है साथियों, ये भी सीटिंग अरेंजमेंट का है। इसमें बताया जा रहा है कि छह मित्र हैं, जे के एल एम एन ओ, एक वृत्ताकार मेज के परितः केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। आसान सा प्रश्न है साथियों, इसमें जितने भी व्यक्ति हैं वो सबके सब केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। टोटल कितने लोग हैं इसको हम लोग एक बार लिख लेते हैं बना के फिगर। ये हो गया वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। इन सब का मुख किधर है? इन सब का मुख है सेंटर की तरफ, ठीक है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। एन यम के ठीक बगल में नहीं बैठा है, मतलब जो एन है वो यम के ना तो दाएं है और ना ही बाएं है। इस चीज़ को हम लोगों को ध्यान में रखना है। यहाँ पर जो दूसरा डाटा बताया जा रहा है, यम जे के ठीक बाएं बैठा है, यानी अगर मान लो यहाँ यम है तो यम कहाँ बैठा है, जे के ठीक बाएं बैठा है, तो जे यहाँ पर होगा। अभी हमने बताया कि जो सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन होते हैं, अगर इसमें कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं बताया गया तो जो हमारा बायां होता है वही इस प्रश्न का भी बायां होता है। तो जो यम है हमने इसको बैठा दिया जे के ठीक बाएं। अब यहाँ पर बताया जा रहा है जे यल के सम्मुख बैठा है, अगर ये जे है तो यल यहाँ पर होगा, इसके सम्मुख तभी होगा, ठीक है। ये दोनों आमने सामने हैं, जे और यल, जो कि के के ठीक दाएं बैठा है। कौन बैठा है? यल जो है ये के के ठीक दाएं बैठा है, ठीक है। अच्छा, दाएं यहाँ बैठेगा तभी होगा, ठीक। अगर यहाँ हम के को बैठा दे रहे हैं तो जो के है वो एल के कहाँ पर हो जाए, के के ठीक बाएं में हो जाएगा, तो ये गलत हो जाएगा। तो ये हो गया। अब आगे हम लोग अगर बढ़ते हैं तो यहाँ पर बताया जा रहा है यल के बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, ये है प्रश्न। अच्छा देखो, यहाँ पर अब जो डाटा ये बताया गया था कि एन यम के ठीक बाएं या दाएं नहीं बैठा है, तो एन यहाँ पर हो नहीं सकता, तो एन यहाँ पर हम लोगों ने इसको बैठा दिया। अब एक व्यक्ति बच गया जो है ओ, ठीक। अब ये सबको सब क्या हो गए, एक टेबल के चारों तरफ बैठ गए हैं। अब यहाँ पर जो प्रश्न पूछ, पूछा गया है उसका हम लोग आंसर कर देते हैं। प्रश्न बताना है कि यल के बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो ये हो गया यल, और यल का बायां हो गया ये, दूसरे स्थान पर हो गया यन। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया साथियों क्वेश्चन नंबर सेवन का option number A N. Question number eight की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट साथियों कोडेड ब्लड रिलेशन का है। ये बहुत ही आसान प्रश्न होते हैं, इसको कैसे सॉल्व करना होता है इसके डायरेक्ट हम लोग प्रश्न के पास आते हैं। इसको हमने एक थ्योरी की क्लास में भी आप सभी को बताया कि इस तरह से प्रश्न जब भी, भी दिखें हम लोग बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। बस खाली इसमें हमको चेक क्या करना होता है, यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा गया और किस किस में पूछा गया। तो देखो बी और एच में प्रश्न पूछा गया है, एच यहाँ है और बी यहाँ है। इन्हीं ऑपरेशन को पकड़ो और इन्हीं को फॉलो कर को फॉलो करके सॉल्व कर देना है, आंसर मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसमें। अब यहाँ पर देखिए बी और एच में केवल तीन ही ऑपरेशन आ रहे हैं, तो इनको हम पता करने की कोशिश करते हैं। परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब है ए बी की पुत्री है, यानी कि एफ जो है वो किसकी पुत्री है, बी की पुत्री है। At the rate, at the rate का मतलब यहाँ पर बताया जा रहा है, सॉरी यहाँ पर परसेंटेज का जो मतलब है ए बी की पत्नी है, मतलब ये जो एफ है वो किसकी पत्नी है, बी की पत्नी है। और एट द रेट का मतलब बताया जा रहा है पुत्री है, यानी कि एफ की पुत्री कौन है, वाई है। और एट यहाँ पर जो एंड का सिंबल है, ये जो एंड का सिंबल यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये किसको डिफाइन कर रहा है, ये इसके पति को डिफाइन कर रहा है। यानी एच जो है वो वाई का क्या है, पति है, और वाई किसकी पुत्री है, एफ और बी की पुत्री है। तो यहाँ पर बताना है एच बी को किस वा-, वाक्य से, किस शब्द से संबोधित करेगा, या जो एच है वो बी को किस नाम से पुकारेगा। तो यहाँ पर देखो ये हो गई इसकी पुत्री, ठीक है, और पुत्री का जो, तो यहाँ पर जो पुत्री है इसके पुत्री का जो पति होगा वह उसके पिता को किस नाम से संबोधित करेगा, किस शब्द से संबोधित करेगा, ससुर कह करके उसे पुकारेगा। तो इस तरह से साथियों क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, ससुर। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के पास। क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत ही आसान सा प्रश्न है साथियों, इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसमें तो कुछ बहुत ज़्यादा खास है नहीं। हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के पास। क्वेश्चन नंबर टेन है साथियों, ये स्टेटमेंट और कंक्लूजन का क्वेश्चन है। ये बहुत ही आसान तरीके से इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। इसमें बताया गया है कुछ कविताएं घोड़े हैं, यानी कि यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी का रिलेशन है। यहाँ सभी घोड़े खिलौने हैं, यानी कि खिलौने और कविता में यहाँ पर रिलेशन बन जाएगा, चूँकि एक पर वैल्यू हंड्रेड है, दूसरे पर फिफ्टी है, ठीक। अब यहाँ पर बताया गया सभी खिलौने जहाज हैं, यानी कि इन तीनों में रिलेशन बनेगा और पॉजिटिव रिलेशन बनेगा। यहाँ पर बताया गया है पहले स्टेटमेंट में कि सभी खिलौने के कविता होने की संभावना है। अच्छा, यहाँ पर संभावना है इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गया, सही भी हो गया, ठीक है। कुछ बताया जा रहा है कुछ घोड़े जहाज हैं, कुछ घोड़े जहाज है, ये ऑटोमेटिक सम का है, इसमें फिफ्टी फिफ्टी वैल्यू है, तो ये भी ऑटोमेटेड सही हो गया, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब हम आपको थ्योरी में बताए थे यहाँ पर हंड्रेड फिफ्टी का रोल है, सेम यहाँ पर कैसे क्यों सही हो गया, क्योंकि यहाँ पर संभावना है इसलिए सही हो गया। यहाँ पर देखो कुछ घोड़े जहाज हैं, दोनों पर वैल्यू फिफ्टी फिफ्टी है और इन तीनों में रिलेशन बना। अभी हमने बताया तीनों में रिलेशन बनेगा और क्या होगा, पॉजिटिव रिलेशन होगा। दोनों स्टेटमेंट पॉजिटिव हैं, इसलिए यहाँ पर जो कंक्लूजन है वो आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के पास। क्वेश्चन नंबर इलेवन है साथियों, ये है कथन और कार्यवाही। यहाँ पर आपको एक स्टेटमेंट दिखाई दे रहा है कि शहरी क्षेत्रों में ग्रामीण के प्रवास में भारी वृद्धि हुई है क्योंकि बार-बार फसल खराब होने से उन्हें वित्तीय समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ये है कथन। अब आप क्या कार्यवाही करेंगे उसी के हिसाब से यहाँ पर आपको, आपके पास ऑप्शन भी है, आप अपने तरफ से कुछ नहीं सोच सकते। यहाँ पर आपको बताया गया है, अब इसमें से जो सही है वही आपको चूज करके बताना है। और ये भी बताना है कि भाई जो शहरी क्षेत्रों में ग्रामीणों के प्रवास में भारी संख्या में वृद्धि हो रही है वो क्यों हो रही है, क्योंकि उनका फसल खराब हो जा रहा है। खराब होने से उनके पास जो किसान होते हैं ज़्यादातर गांव में, उनके पास जो आय का साधन होता है क्या होता है, फसल होता है, वो खेती पर कृषि पर डिपेंड होते हैं। जब वही नहीं अच्छे से उनको उपलब्ध हो पाएगा तो उनके पास जाहिर सी बात है पैसों की आर्थिक तंगी होगी, ठीक, यानी कि उनके पास वित्तीय समस्याएं प्रॉब्लम खड़ी होंगी। तो अब हम लोगों के पास जो कार्यवाही करने का ऑप्शन है वो ये है कि ग्रामीणों को उनके गांव में आय का एक वैकल्पिक स्रोत प्रदान किया जाना चाहिए ताकि वह वही रहे। ये एक तरह से हम लोग कह सकते हैं गांधीवादी विचारधारा का। तो भाई ये पहला तो स्टे, पहला कार्यवाही तो सही है। अगर मान लो जो ग्रामीण लोग हैं आखिर में वो शहर में क्यों जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें आय का एक दूसरा वहाँ पर माध्यम उपलब्ध है। अगर मान लो वहाँ पर एक कंपनी में नहीं काम मिलता, दूसरे कंपनी में चले जाते हैं। मान लो गांव में फसल बर्बाद हो जाता है तो पैसों के लिए वो शहर में चले जाते हैं। अगर मान लो गांव में रहेंगे, वहाँ पर उन्हें गांव में ही एक दूसरा विकल्प मौजूद हो जाएगा तो वो शहर की तरफ नहीं बढ़ेंगे। तो इसलिए यहाँ पर जो पहला कार्यवाही है वो सही है भाई। दूसरा देखते हैं, उनके अस्तित्व को सुनिश्चित करने के लिए विस्थापित ग्रामीणों को शहरी क्षेत्र में आवास के सभी विकल्पों तक पहुंच प्रदान की जानी प्रदान की जानी चाहिए। अच्छा, अभी एक चीज़ बताओ यहाँ पर, जब उनके अस्तित्व को बचाने के लिए शहरी क्षेत्रों में सभी विकल्प प्रदान की जानी चाहिए, ये तो नहीं सही जच रहा है। क्यों? क्योंकि अगर वो क्योंकि वो एक गांव में भी तो उनका अस्तित्व बना रह सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि उनके अस्तित्व को बनाए रखने के लिए हम उनको शहर में ही वैसी सुविधाएं उपलब्ध कराएं, ठीक है। तो ये इसलिए ये दूसरा जो कार्यवाही है ये हो जाता है गलत। और इस तरह से हम लोगों का करेक्ट आंसर हो जाता है इलेवन का ऑप्शन नंबर ए, केवल अनुसरण एक फॉलो करता।
तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है साथियों, इसमें से हम लोगों को बताना है कि वह ऐसा कौन सा फिगर है जो इन तीनों से, इन चारों से अलग है। तो यहाँ पर देखना है, अगर इस फिगर को हम लोग ध्यान से देख रहे हैं तो इसमें है एक रो है, ठीक है, ये है कॉलम और ये है आपका रो, ठीक है। इसमें जो रो और कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं, इसमें अगर हम लोग ध्यान से देखें तो इसमें सभी जितने भी फिगर हैं, ठीक है, सब में किसी ना किसी रो में, किसी ना किसी कॉलम में एक फिगर ज़रूर है। तो अगर यहाँ पर हम लोग बात करें तो ये जो ऑप्शन दिख रहा है आपको फिगर नंबर टू, इसमें एक ऐसा कॉलम है, इसमें एक भी कोई इसमें फिगर नहीं दिख रहा है, ना तो सर्कल है ना ही क्रॉस का सिंबल है, इसलिए ये इन सभी से अलग दिख रहा है। बाकी जो और सभी हैं इन सब में सेम है चीज़ें, कोई खाली नहीं है, ना तो कोई रो खाली है और ना ही कोई कॉलम खाली है। इसमें इस तरह से असंगत कौन सा हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन के पास। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है साथियों, ये भी है कथन और अनुमान का। कथन और अनुमान का प्रश्न है साथियों, इसको हम लोगों को अब सॉल्व करना। तो इसमें प्रश्न क्या है, कृषि उत्पादन में कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग करने से वे मिट्टी और जल को दूषित करते हैं, फसलों में उनका अंश रह जाता है और आखिरकार वे खाद्य श्रृंखला में प्रवेश करते हैं, जिससे मानव के लिए खतरा पैदा हो जाता है। तो ये है आपका स्टेटमेंट, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो हम लोग डे बाय डे जो रासायनिक चीज़ों का अपने कृषि में उपज बढ़ाने के लिए उपयोग करते हैं, वे जल को तो दूषित करते ही हैं करते, बट साथ ही साथ उनका जो अंश होता है वो जो हमारे खाद्य रूप में आते हैं, जो भी हम चीज़ें ग्रहण करते हैं भोजन के रूप में, उनमें भी उसका अंश रह जाता है, जिससे क्या हो रहा है, ये सभी चीज़ें, ये जो घटक है, ये मानव के लिए खतरा उत्पन्न कर रहे हैं, ठीक। तो चलिए अब यहाँ पर हम लोग अनुमान क्या लगाते हैं, यहाँ पर बताया जा रहा है कि कृषि उत्पादन में कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग किया जाना लोगों के लिए अच्छा नहीं है, ये एक अनुमान है, तो ये एकदम सही बात है, ठीक। दूसरा क्या बताया जा रहा है, कृषि उत्पादन में कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग करने से जल पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। यहाँ पर साफ-साफ बताया जा रहा है कि जल को दूषित करते हैं और यहाँ पर प्रभाव पड़ सकता है, यानी कि ये भी अपने आप में अनुमान एकदम सही है। तो इस तरह से साथियों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया, जो अनुमान है एक व दोनों सही है। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट के पास। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोगों का फोर्टीन है। यहाँ पर है साथियों हम लोगों को बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर है ये फिगर आपको दिख रहा है, यहाँ पर देखिए साथियों जो कथन है ये है और निष्कर्ष ये है, आपको बताना है कि जो बी है क्या वो बड़ा है एफ से। तो यहाँ पर अब हम लोग देखते हैं बी यहाँ है और एफ यहाँ है, इन दोनों को हमने पकड़ा। अब देखते हैं, देखो यहाँ पर बी से एफ में चलते हैं, जब हम जब बी से एफ की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं तो एक बार तो हमें मिल रहा है ग्रेटर का सिंबल, ठीक है, एक बार मिल रहा है लेस का सिंबल, फिर देखो एक बार ग्रेटर और लेस। तो जब भी भी इस तरह से सिंबल देख देखने को मिले श्रृंखला में, एक ग्रेटर मिल जाए और रास्ते में एक स्मॉलर मिल जाए, तो समझ लेना उन दोनों के मध्य में कोई भी रिलेशन नहीं बनने वाला है। तो ये तो हो गया पहला गलत, ठीक। दूसरा चेक करते हैं, दूसरा क्या बताया जा रहा है, C is less than A, C is less than A, कि मतलब जो सी है वो ए से छोटा है। अब ये यहाँ है और सी यहाँ है, इन दोनों को पकड़ते हैं तो ए और सी में जो रिलेशन बन रहा है, यहाँ से अगर हम लोग डायरेक्ट देखें, सी इक्वल है बी के, बी इक्वल है ए के, यानी कि सी और ए दोनों आपस में इक्वल हैं। तो ये अगर इक्वल है तो लेस कैसे हो जाएगा, तो ये भी गलत हो गया। तो इस तरह से साथियों जो क्वेश्चन नंबर 14 है इसका कोई भी निष्कर्ष फॉलो नहीं करता है, अर्थात दो के दोनों ही निष्कर्ष क्या हैं, गलत हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 14 का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, यहाँ पर ये आपको सीरीज दिख रहा है और ये है आपके पास ऑप्शंस, इसमें से यह ऑप्शन चूज करके हमें बताना है जो इस वैल्यू को सेटिस्फाई कर जाए, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए चेक करते हैं। अगर मान लो यहाँ पर हम पहला ऑप्शन रखते हैं तो यहाँ पर है तैंतीस, तैंतीस और प्लस चार, ठीक है, इंटू है पंद्रह डिवाइडेड बाई थ्री माइनस है इकसठ, इज इक्वल टू लाना है हम लोगों को एक सौ अट्ठासी। तो क्या ये सेटिस्फाई होगा? चलिए यहीं से चेक करते हैं। तीन पचे होता है पंद्रह, यहाँ पर कितना आ गया पाँच, पाँच चौक होता है साथियों बीस, बीस और तैंतीस कितना होता है साथियों तिरपन, और चूंकि यहाँ पर क्या है निगेटिव, तो ये वैल्यू क्या हो जा रहा है निगेटिव हो जा रहा और ये बहुत कम होगा, तो इसलिए ये पहला ऑप्शन तो हो गया गलत। अब आते हैं हम लोग ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर रख करके चेक करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी को रखते हैं तो कुछ इस तरह से होगा। तो चलिए अब इसको हम लोग अगर सॉल्व करते हैं तो यहाँ से हो जाएगा तीन पच्चीस पंद्रह और माइनस तीन चौक बारह, तीन चौक बारह और एक तेरह हो जाएगा एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस माइनस पाँच होता है साथियों एक सौ अट्ठाईस।
यहाँ से सॉरी एक सौ बत्तीस माइनस पाँच होता है एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस प्लस इकसठ होता है साथियों आपका एक सौ अट्ठासी। देखो ये जब हमने ऑप्शन नंबर एक को रखा तो यहाँ पर वैल्यू निगेटिव मिल जा रही थी और ये वैल्यू कम भी था, वैसे भी ये गलत हो गया, क्यों? क्योंकि निगेटिव नहीं आना था। अगर हम लोग ऑप्शन नंबर बी को रखते हैं तो ये वैल्यू एकदम सेटिस्फाई हो जा रहा है और ये हम लोगों का करेक्ट आंसर भी मिल जा रहा है। तो इसलिए जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन साथियों सिमिलरिटी का है। ये यहाँ पर जो चीज़ें बताई गई हैं सेम वही चीज़ें बताई गई हैं कि इसमें क्या रूल अप्लाई किया गया है जिससे ये नंबर मिल रहा है। अगर वही रूल इसमें भी फॉलो कर रहा है, ठीक, तो वह ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो इन सभी का अनुसरण करेगा तो वो सही हो जाएगा। तो चलिए इसमें चेक करते हैं। तो यहाँ है आपका सेवन थ्री और ये है आपका फोर्टी थ्री। तो यहाँ पर हम लोगों को बताना है कि वह ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो इन सभी में जो रूल अप्लाई हुआ है वो सबको फॉलो करता है। तो चलिए चेक करते हैं। देखो सात तिया होता है इक्कीस और इक्कीस का डबल होता है, यानी कि पहले हमने इन दोनों का मल्टीप्लाई किया, ठीक, यहाँ पर हम लोगों ने इन दोनों का मल्टीप्लाई किया, सात तिया इक्कीस, और फिर हमने मल्टीप्लाइड बाई कर दिया दो, तो कितना हो गया इक्कीस दूना बयालीस, ठीक है, इक्कीस दूना कितना हो गया साथियों बयालीस प्लस वन हो गया साथियों आपका तिरालीस, ठीक। अब इसमें देखते हैं तो पाँच का डबल होता है साथियों दस, पाँच का डबल होता है दस और दस का डबल होता है साथियों बीस, तो ये कितना आ गया बीस प्लस वन हम लोगों ने जब यहाँ पर किया तो ये हो गया ट्वेंटी वन। यानी कि अभी तक जो हम लोगों ने इसमें रूल अप्लाई किया कि सबसे पहले हमने क्या किया, ये जो पहले दो अंक दिए गए हैं इनका आपस में मल्टीप्लाई किया गया, फिर इसमें क्या किया गया दो का अलग से मल्टीप्लाई और प्लस वन कर दिया गया, तो वो तीसरा नंबर मिल जा रहा है। ये दोनों ही में फॉलो कर गया। तो अब हम ऑप्शन को चेक करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक को अगर देखें तो बारह तिया होता है छत्तीस, छत्तीस का डबल होता है बहत्तर, ये हो गया गलत। दूसरे को देखते हैं पंद्रह छक्का नब्बे, ये वैसे तीसरा वैल्यू कम है, ये भी गलत हो गया। तीसरे को देखते हैं तो तेरह गुणे तेईस ऑटोमेटिक बहुत ज़्यादा वैल्यू हो जाएगा, ये भी गलत हो गया। चौथे को देखते हैं तो ये चौथा बच गया तो ये ही सही होगा, बट इसको हम लोग चेक भी कर लेते हैं। होता है साथियों ग्यारह पच्चे पचपन, पचपन दूना होता है एक सौ दस, एक सौ दस प्लस वन एक सौ ग्यारह, तो यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन जो हो जाएगा साथियों फोर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कोडेड का। इसमें हम लोगों को बताना है कि जो क्रॉस है इसको लिखा गया है सिक्सटी सिक्स, तो चार्ट को लिखा गया है नाइन्टी, तो सिंबल को क्या लिखा जाएगा।
तो वैसे अगर इसको हम लोग ध्यान से देखें तो इसमें कुछ अगर हम इसके लेटर को भी ऐड करके अगर फाइंड आउट करना चाहें तो ये नहीं होगा प्राप्त। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। सी का होता है तीन, तीन प्लस अट्ठारह होता है इक्कीस, इक्कीस और उन्नीस दूना अड़तीस होता है, ठीक है, इक्कीस प्लस अड़तीस और प्लस ओ का होता है पंद्रह। तो यहाँ से देखें पाँच प्लस आठ तेरह, तेरह प्लस एक होता है चौदह, चौदह हो गया, एक प्लस एक दो, दो तीन पाँच, पाँच और दो सात हो गया, चौहत्तर, ठीक है। अच्छा, चौहत्तर से छाछठ का कोई रिलेशन नहीं है। चलिए अच्छा, यहाँ पर जितने लेटर हैं उसको लेस कर देते हैं, पाँच लेटर हैं, अगर लेस करते हैं तो यहाँ पर आ जा रहा है उनहत्तर, यानी कि ऐसे कोई रिलेशन नहीं बन रहा है, यानी कि ये रूल इसमें अप्लाई नहीं किया गया है। तो चलिए देखते हैं अब इसमें क्या होगा। अब इसको हम लोग देखते हैं तो अब अच्छा, इसके अपोजिट लेटर के जो ऑर्डर होते हैं उसका अगर हम लोग देखें तो सी का होता है एक्स, एक्स का होता है चौबीस, आर आर का होता है आई, तो हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं नाइन, ओ का एल, एल का होता है ट्वेल्व, प्लस एस का होता है एच, तो एच का होता है एट, एट प्लस एट, आठ दूनी सोलह, सोलह बारह होता है अट्ठाईस, अट्ठाईस नौ सैंतीस, सैंतीस और चौबीस होता है आपका सैंतीस प्लस चौबीस, सात चार ग्यारह हो गया, तीन दो पाँच और एक छः, इकसठ हो गया, ठीक, इकसठ। अब देखो ये इकसठ मिल रहा है, तो अभी भी वहाँ तक ये वैल्यूज हमको क्या लाना था सिक्सटी सिक्स, अभी नहीं प्राप्त हुआ। अब इसके लेटर को चेक करते हैं, लेटर कितने हैं टोटल फाइव, क्या ऐसा तो नहीं इसमें प्लस फाइव ऐड कर दिया गया हो, तो इसमें अगर हम लोग फाइव ऐड करते हैं तो क्या मिल जा रहा है सिक्सटी सिक्स। तो सेम यही रूल इसमें भी फॉलो होना चाहिए, इसको भी चेक कर लेते हैं एक बार। चलिए देखिए, सी का होता है एक्स, एक्स का होता है चौबीस, चौबीस प्लस एच का होता है एस, एस का होता है उन्नीस, ए का जेड, जेड का हो गया छब्बीस, आर का होता है आई, आई मीन्स हो गया नाइन, प्लस टी का होता है ट्वेंटी, सॉरी टी का अपोजिट लिखना होता है तो जी होता है, जी का होता है सेवन, ठीक। अब इन सबको ऐड करते हैं तो चौबीस प्लस छब्बीस होता है आपका फिफ्टी, यहाँ पर हम लोगों ने लिख दिया फिफ्टी, और उन्नीस प्लस नाइन होता है कितना, उन्नीस प्लस नौ होता है अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात होता है साथियों पैंतीस, ठीक, ये हो गया पैंतीस। तो पचास और पैंतीस अगर हम लोग ऐड करते हैं तो ये होता है एट्टी फाइव, यानी कि पचासी। इसमें टोटल कितने लेटर हैं तो फाइव लेटर हैं, प्लस यहाँ पर हम लोग फाइव ऐड कर देते हैं तो ये मिल जाता है हम लोगों को नाइन्टी। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर जो रूल अप्लाई किया गया है, जो इसमें लॉजिक अप्लाई किया गया है कि इन सभी लेटर के अपोजिट वर्ड के आर्डर को लिखा गया है, उनका सम निकाला गया है, प्लस जितने लेटर हैं उनको हम लोग अलग से प्लस कर दे रहे हैं, तो ये नंबर हमें मिल जा रहा है। तो सेम वही रूल हमको फॉलो करना है सिंबल में। तो सिंबल का हम लोग देख लेते हैं, एस का एच होता है, एच मीन्स एट होता है, प्लस वाई का बी होता है, बी मीन्स टू हो गया, प्लस एम का होता है एन, प्लस हो गया यहाँ पर फोर्टीन, बी का हमने लिखा ट्वेंटी फाइव प्लस ओ का होता है ट्वेल्व प्लस एल का होता है फिफ्टीन। ध्यान रखना ये हमने अपोजिट लेटर के आर्डर नंबर को यहाँ पर लिखा है। तो अब इसको हम लोग ऐड करते हैं, पच्चीस प्लस पंद्रह होता है चालीस, चालीस और बारह प्लस आठ होता है बीस, तो चालीस बीस कितना हो गया, साठ हो गया। और यहाँ पर हम लोग देखें चौदह और दो कितना होता है, सोलह होता है, तो साठ प्लस सोलह कितना हो गया, छिहत्तर हो गया। अब प्लस क्या करना है, जितने इसमें लेटर हैं सिंबल में टोटल सिक्स लेटर हैं, प्लस सिक्स कर दो तो टोटल आ गया यहाँ पर एट्टी टू। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर जो था वो एट्टी टू था, ऑप्शन नंबर ये इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नाइनटीन बहुत ही आसान सा प्रश्न है साथियों। इसमें क्या किया गया है, इसको हम लोग 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज अगर रोटेट कर दें तो यहाँ पर आंसर मिल रहा है। यहाँ पर इसको 90 डिग्री रोटेट कर रहे हैं तो ये फिगर मिल रहा है, इसको 90 डिग्री रोटेट कर रहे हैं तो ये मिल रहा है। तो सेम यही इसको 90 डिग्री रोटेट करते हैं, इसको भी 90 डिग्री रोटेट करते हैं। अब यहाँ पर देखो डाट को चेक करते हैं, ठीक है, यहाँ पर एक डाट है तो यहाँ पर दो डाट है, यहाँ एक डाट है तो दूसरे में भी कितने डाट होने चाहिए, दो डाट। ये दोनों तो हो ही नहीं सकते थे, अब यहाँ पर बच गए। यहाँ पर भी देखो 90 डिग्री रोटेट हुआ है, यहाँ भी रोटेट हुआ है, यहाँ भी ये भी सही है, ये भी सही है। बट अगर यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, अगर हम लोग यहाँ पर देखना चाहें तो इसको देखते हैं, ये जो यस है, ये जो यस है ना, यहाँ पर देखो ये इस रूप में बन रहा है, यानी कि यस का यहाँ पर मिरर इमेज बन रहा है, ठीक। तो यहाँ पर अगर जो यहाँ जो डी है इसका अगर हम लोग मिरर इमेज यहाँ पर बनाएंगे तो कुछ इस तरह से बनेगा मिरर इमेज, ठीक। मिरर इमेज का क्या होता है क्वालिटी कि इसका लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट हो जाता है, यानी कि जो मिरर के पास होता है वह मिरर के पास ही बनता है। तो सेम ऐसे यहाँ पर ये फिगर बन जाएगा। तो इस तरह से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ये भी बहुत आसान सा प्रश्न है साथियों, ये फोल्डिंग का है। इसको अगर हम लोग फोल्ड करेंगे तो ये केवल व केवल एक ही ऐसा ऑप्शन है जो केवल टू में दिख रहा साफ साफ, बाकी ये गलत हो गया, सेम डायरेक्शन है। ये भी अगर हम लोग देखना चाहें तो ये अलग फिगर बन रहा है और इनका भी डायरेक्शन क्या है, डिफरेंस है, तो ये गलत हो जाएंगे। ऐसा केवल ऑप्शन नंबर बी में ही है जो स्पष्ट रूप से दिख रहा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो था इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। ट्वेंटी वन है साथियों, यहाँ पर आपको कुछ लेटर्स लिखे गए हैं जिनको कोड रूप में लिखा गया है नंबर में, बताना है कि वह कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इसको एक सार्थक शब्द बनाएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं जो लेटर्स हैं ई एन T S T D U. तो ये कहीं ना कहीं तो ये तो स्टूडेंट दिख रहा है। अगर इसको हम लोग ध्यान से देखें तो ये स्टूडेंट दिख रहा है। तो स्टूडेंट के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, S T U D E N T, ये हो गया स्टूडेंट। यस के लिए जो यहाँ पर कोड यूज़ किया गया है फोर। अब देखिए यानी कि जो पहला ऑप्शन स्टार्ट होगा वो फोर से स्टार्ट होगा, कि या दोनों हो रहे हैं। तो यहाँ जो पहले और दूसरे ऑप्शन में हम लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर स्टार्टिंग जो हो रहा वन और टू से हो रहा है, तो ये दोनों तो हो गए गलत, ठीक। सॉरी, यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर वन और टू हैं ये दो से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, तो इसलिए ये ऑप्शन तो नहीं हो सकते थे, ठीक है। बट ये जो ऑप्शन तीन और चार हैं ये जो स्टार्ट हो रहे हैं चार से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, और चार के बाद में तीन आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर तीन से स्टार्ट करते हैं। चूँकि यहाँ पर देखो टी दो बार आया है, ठीक, तो एक बार जो टी का आर्डर है वो है थ्री, ठीक है, और दूसरा क्या है फाइव, तो लास्ट में क्या आना चाहिए, फाइव आना चाहिए और दूसरे नंबर पर थ्री आना चाहिए। तो ये ऐसा ऑप्शन केवल तो ऐसा ऑप्शन केवल ऑप्शन नंबर सी में ही है साथियों। तो इस तरह से ट्वेंटी वन का जो ऑप्शन हो जाएगा सी हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के पास। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू ये भी कोडिंग का है, कोडिंग और डी कोडिंग का। यहाँ पर देखो सी को कोडिंग किया गया है इस वर्ड में, यानी कि डी में, ओ को कोड किया गया है क्यू में, यानी कि सी से डी पर जाने के लिए क्या करना होगा, प्लस वन करना होगा, और ओ से क्यू पे जाने के लिए प्लस टू करना होगा, ठीक। तो यही रूल सेम यहाँ पर भी फॉलो होना चाहिए। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन साथियों कट रहा है, चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं। तो चलिए देखिए यहाँ पर देखते हैं, एस से अगर हम लोग टी पर देखें तो प्लस वन पर जाना है, ठीक है, एस से टी पर जाने के लिए प्लस वन करना होगा, और यहाँ से देखो ओ से क्यू पर जाने के लिए प्लस टू, यानी कि पहले में क्या करना पड़ रहा है हम लोगों को प्लस वन, इसके बाद में प्लस टू। अब ऑप्शन पर आ जाते हैं, एम के बाद में प्लस वन करेंगे तो क्या मिलेगा, एन मिलेगा। ओ के बाद में प्लस टू करेंगे क्या मिल जाएगा, क्यू मिल जाएगा। अब हम ऑप्शन में चेक कर लेते हैं क्या एन और क्यू मिल रहे हैं। यहाँ देखो एन है पी है तो ये हो गया गलत, यहाँ देखो एन है क्यू है तो ये हो सकता है, यहाँ देखो एन है ही नहीं है तो ये भी गलत हो गया, यहाँ देखो एन नहीं है आई है तो ये भी गलत हो गया। तो इस तरह साथियों पूरा ना सॉल्व करके हम केवल एक व दो लेटर की सहायता से भी इस तरह के प्रश्नों को हम सॉल्व कर सकते थे। कुछ ही सेकंडों में इसका आंसर दे करके हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ सकते थे। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के पास।
तो क्वेश्चन नंबर 23 साथियों, ये सिमिलरिटी का है और नंबर सीरीज का ये बहुत ही लल्लन टाप और बहुत ही आसान सा प्रश्न है। इसका कोई इस प्रश्न का आंसर और इसका जो इसमें लॉजिक अप्लाई हुआ है, इसको आप लोग कमेंट में आप बताइए कि इसमें क्या लॉजिक अप्लाई हुआ है। ये हम आपके लिए छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 साथियों, फिर ये मिल गया है हम लोगों को एक कथन और ये जो प्रभाव होता है। अच्छा, कथन और प्रभाव यानी कि रीज़न और इफेक्ट क्या होता है। जैसे मान लो कि अभी कोरोना महामारी आया था, तो जिसके कारण क्या हुआ, लोगों की आमदनी में कमी हुई, लोग एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए क्या हुए, मजबूर हुए, ठीक है। लोग भूखे सोने के लिए मजबूर हुए, कई तरह की समस्याएं यहाँ पर क्रिएट हुए, यानी कि कई तरह से समस्याओं का सामना करना पड़ा लोगों को। कब? जब ये कोरोना महामारी आया, यानी कि कोरोना जो है क्या है, एक कारण है, लोगों में जो समस्याएं उत्पन्न हुई ये उसका प्रभाव है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताना है। तो यहाँ पर चलिए हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जो दो स्टेटमेंट ये दिए गए हैं, क्या इसमें से कोई कारण है या कोई प्रभाव ही है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर बताना है कि देश एक्स ने पिछले पाँच वर्षों में अपने कच्चे तेल के आयात में छः प्रतिशत की कमी की है। यहाँ पर देखो, ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताया जा रहा कि कोई देश एक्स है, इसने पाँच वर्षों में कच्चे तेल के आयात में छः प्रतिशत की कमी की है। अच्छा, ये कमी किस वजह से की है यहाँ पर नहीं बताया गया है, इसने केवल कमी किया है, कोई कारण रहा होगा तभी ये इसका प्रभाव देखा गया। तो ये क्या हो गया, प्रभाव हो गया। दूसरा बताया जा रहा कि देश एक्स में ऑटोमोबाइल उद्योग ने इस वर्ष अपने विकास मार्जिन में तेरह प्रतिशत की गिरावट देखी। अच्छा, यहाँ पर भी देखो, इसका यहाँ पर भी प्रभाव है, यानी कि इसका रिजल्ट है, यहाँ भी उसका कोई कारण नहीं, किस कारण, ठीक है, कि उसका जो कॉस्टिंग लागत था या उसका जो लेबर चार्ज था वो बढ़ गया, ठीक है, यहाँ पर जो भी चीज़ें था वो यहाँ पर नहीं बताया गया, रीज़न नहीं बताया गया। यानी कि ये जो दोनों के दोनों स्टेटमेंट हैं ये दोनों डायरेक्ट प्रभाव को डिफाइन कर रहे हैं। तो ये दोनों क्या हैं, दोनों के दोनों स्वतंत्र कारणों के प्रभाव हैं। तो इस तरह से साथियों क्वेश्चन नंबर 24 का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 बहुत ही आसान सा प्रश्न है साथियों, ये जंबल का क्वेश्चन है। इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं कैसे। अब इस प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर हम लोग ऑप्शन की सहायता लेंगे। कैसे सॉल्व करना है देखिए, सबसे पहले में हम लोगों को बताना है यहाँ पर कौन सा लेटर आएगा और इसके जस्ट बाद में है बी, तो जहाँ जहाँ बी है उसको पकड़ लो, ठीक है। यहाँ देखो बी है और उसके पहले बॉल वाला बी है, यहाँ पर भी देखो बी है, उसके पहले बॉल वाला बी है, ठीक। तो अब यानी कि यहाँ पर जो स्टार्टिंग लेटर होगा ऑप्शन से, ऐसे ऑप्शन से स्टार्ट होगा जिसका पहला लेटर बी फॉर बाल वाला होगा। तो देखो ये दोनों ऑप्शन तो हो गए गलत, अब बच गया केवल डी और ए।
इन दोनों में क्या है, बी है। अब देखते हैं दूसरा लेटर क्या होगा। अच्छा, दूसरे में अगर हम बात करें तो बी के जस्ट बाद में क्या आ रहा है, we for ban वाला। तो पहले ऑप्शन में तो बी है ही नहीं है, केवल ऐसा ऑप्शन डी ही है जिसमें बी के बाद में दूसरा भी बी है, ठीक है, जो कि यहाँ पर भरा जाएगा बी। तो इस तरह से साथियों क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है साथियों, यहाँ पर बताना है कि इन चारों में से कौन सा भिन्न है। तो यहाँ पर अगर हम लोग ध्यान से देखें तो ये तीनों के तीनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड हैं। यहाँ पर जो कंडीशन दिया गया है इसको फॉलो करता है। ये पियानो ही एक ऐसा है, ये बहुत ही आसान सा प्रश्न था। तो 26 का ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा है नहीं डिफाइन करने की। 29 देखते हैं। 29 है साथियों, ये भी बहुत आसान सा प्रश्न है। इसमें किया क्या गया है, ये जो फिगर दिख रहा है ना, इसको अगर हम लोग ध्यान से देखें तो इसको 45 डिग्री एंड क्लॉकवाइज, ठीक है, 45 डिग्री ऐसे क्लॉकवाइज रोटेट किया गया है, ठीक है। इसको अगर रोटेट करेंगे तो ये ऐसा हो जाएगा, इसको रोटेट करेंगे 45 डिग्री ये ऐसा हो जाएगा, अगर इसको 45 रोटेट करेंगे तो ये ऐसा हो जाएगा, यानी कि ऐसा है तो ये ऐसा बन जाएगा। अब इसको ऑप्शन में चेक करते हैं, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो जो क्वेश्चन नंबर 27 था उसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं, ये भी कोडेड ब्लड रिलेशन का है साथियों। इस तरह से प्रश्न जब भी, भी देखें साथियों ये बहुत ही आसान होते हैं, इनको देख करके घबराना नहीं होता। हमने जो लॉजिक बताया उसी से बहुत तेज़ी से ये सॉल्व होते हैं। कैसे, पहले इनके प्रश्न को देखो, इसमें बताना है कि एफ एच से किस प्रकार संबंधित है, ठीक। इसमें केवल हमें एफ और एच को चाहिए, तो यहाँ एफ है और यहाँ एच है, ठीक। इन्हीं दो ऑपरेशन से हमारा काम चलने वाला है, ठीक है। तो आप चेक करते हैं, सबसे पहले देख लेते हैं एच है क्या। तो एट द रेट के पास चलते हैं। एट द रेट बता, बताया जा रहा है, एट द रेट जो डिफाइन कर रहा है कि जो एट द रेट है वो पुत्री को डिफाइन कर रहा है, यानी कि जे का पुत्री कौन है, एच है। एच का जेंडर क्या है, फीमेल है, और जे किसकी पुत्री है, एच की। और एंड को अगर हम लोग ध्यान से देखें, एच का ये हो गया पति, जे की पुत्री है एच और एच का पति है जी। और फिर से अगर यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो एफ किसकी पुत्री हो जाएगी, जी और एच की पुत्री हो जाएगी। तो ये जो एच है ना, इसको किससे संबोधित करेगी, पुत्री से, क्योंकि ये जी हो गया, ये हो गया है एच, ठीक है, ये हो गई पत्नी, ये हो गए पति देव, ठीक है, इनकी पुत्री है एफ, ठीक है। तो यही पूछ रहा है इसमें कि एच जो है एफ को कैसे बुलाएगी, तो पुत्री से बुलाएगी, तो इसका क्या हो जाएगा, 28 का ऑप्शन नंबर बी पुत्री हो जाएगा साथियों। इस तरह से प्रश्नों को साथियों हमें देख करके घबराना नहीं है, इसी तरह से ये बहुत तेज़ी से हल होते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी नाइन है ये बहुत ही आसान सा प्रश्न है, इसका मिरर इमेज बताना था हम लोगों को। मिरर इमेज का साथियों कॉन्सेप्ट बहुत ही आसान होता है, लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट, जो मिरर के पास होता है वह मिरर के पास ही बनता है। तो अगर ऑप्शन ए को देखें तो ये वाटर इमेज है, ये गलत हो गया है। अगर यहाँ पर दो की बात करें तो ये पहले आ गया, जो कि ए यहाँ पर है, बाद में आना चाहिए था, तो ये भी गलत हो गया। अच्छा डी को देखें तो इसमें भी पहले क्या आ गया ए, जबकि पहले आना चाहिए था आर। तो इस तरह से ये तीनों गलत हो गए, जो बच गया वही सही हो गया, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी को देखते हैं, लास्ट है, इसको भी बताना है साथियों कि वह कौन सा ऑप्शन है जो इस पूरी आकृति को कंप्लीट बनाने में मदद करता है। तो अगर हम लोग देखें तो ऐसा केवल व केवल एक ही फिगर दिख रहा है, ठीक है। चलिए और इन तीनों को भी हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। तो अगर इस दूसरे को देखें तो यहाँ पर जो लाइन बन रहा है ना ये कट गया है, ये कटना नहीं चाहिए था, तो इसलिए ये तो हो गया गलत। दूसरे में देखो दो कर्व्ड लाइन आ गया, तो ये भी हो गया गलत। तीसरे में अगर हम बात करें तो कर्व्ड लाइन के नीचे एक स्ट्रेट लाइन है, तो ये भी हो गया गलत। तो बच गया कौन सा, ये केवल व केवल ऑप्शन ए, तो यही हो गया साथियों इसका करेक्ट आंसर। ये हो गया थर्टी का ऑप्शन नंबर ये। तो ये थे साथियों रीजनिंग के जो अभी हाल ही में टायर टू का मेंस ssc CGL का एग्ज़ाम जो हुआ था उसमें रीजनिंग के तीस प्रश्न जो पूछे गए थे। आप लोगों ने देखा कितने ही आसान प्रश्न पूछे गए थे, इसको हम कुछ ही सेकंडों में हल कर सकते थे जो भी प्रश्न थे, ठीक है। ये सेकंडों के प्रश्न थे, इसमें एक दो प्रश्न थे जिसमें थोड़ा सा समय लग सकता था। बाकी जो रीजनिंग के प्रश्न होते हैं साथियों बहुत आसान होते हैं, इनको अगर हम बार बार प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत ही आसानी से हम इन सब चीज़ों को सॉल्व कर लेते हैं। तो इसी तरह से साथियों आप लोग और इंटरेस्टिंग टॉपिक को और प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप लोगों को साथियों सेशन अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक शेयर और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल ज्ञानालय को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप लोग बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी आपको नोटिफिकेशन मिलता है हमारे चैनल द्वारा वो आप सभी को तुरंत प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है साथियों। तो अब हम लोग मिलेंगे साथियों अगले वीडियो पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।